Hello student, maths class 3rd Roman numerals. <coughs> कल हमने Roman numerals की इंट्रोडक्शन की थी। आप ये टॉपिक करने से पहले एक बार वो वीडियो भी जरूर देखें, इंट्रोडक्शन को आप एक बार रिवाइज करें, उसके बाद ही आप ये क्वेश्चन सोल्व करें एक्सरसाइज के। हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है, write the Roman numerals for the following. जो नीचे दे रखे स्टेटमेंट उनके लिए हमने क्या लिखना है, Roman numerals राइट करनी है। <coughs> ए पार्ट गिवन है 8, क्या लिखा है ए पार्ट में 8। 8 के लिए हमने क्या Roman न्यूमरल लिखते हैं, वी, यानी कि 5, 5 में प्लस थ्री का, फाइव प्लस थ्री होते हैं 8, कितना होता है five plus three is equal to eight होता है। तो 5 के लिए वी और 3 करेंगे तो यानी कि, अ, 3 टाइम्स आई लिख देंगे। तो वो, अ, जब हम ऐड करते हैं स्मॉल, जो हम, हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था कि जब भी हम, अ, ग्रेटेस्ट न्यूमरल में स्मॉलेस्ट न्यूमरल ऐड करते हैं तो हम राइट साइड लिखते हैं, तो ये इस टाइप से इसके राइट साइड लिखे जाएँगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे V I I I 3 times I, यानी कि ये हो गया हमारा 8। नाउ हम, अ, लिखेंगे 17। <clears throat> बी पार्ट है 17। 17 को कैसे लिखेंगे, अ, 10, 10 प्लस 5, 5, 15 और प्लस 2, ये बन गया 17। 10, 10 में हमने 5 ऐड किया, यानी कि जो ऐड करते हैं हम वो कहाँ लिखते हैं, राइट साइड लिखते हैं, जो ग्रेटेस्ट नंबर के राइट साइड हम लिखते हैं जिसको हमने ऐड करना होता है। तो, अ, 10 प्लस वी किया यानी कि हमने 5 और 5 में 2 और प्लस करेंगे तो तब जाके हमारा कितना बनेगा 17। नाउ सी करेंगे 24। 24 को हम कैसे लिखेंगे, 24 में यानी कि, अ, 10 प्लस 10 प्लस 4, 24 कैसे बनता है, 10 प्लस 10 प्लस 4। तो 10 के लिए एक्स यूज करते हैं, कौन सा सिंबल यूज करते हैं Roman numerals में 10 के लिए एक्स, तो x plus x plus 4, 4 को कैसे लिखते हैं, यानी कि 5 में से 1 माइनस यानी कि आई वी लिखते हैं 4 के लिए। <clears throat> तो इसके इसलिए एक्स एक्स आई वी ये क्या हो गया 24, यानी कि 10 प्लस 10 20, और यहाँ पे लिखेंगे इसमें 4 प्लस कर दिया हमने, राइट साइड लिखा 4, आई वी क्या होता है हमारा 4, यानी कि 5 में से 1 माइनस किया हुआ है, 5 में से 1 माइनस करके 4 निकाला हुआ है, तो ये क्या होता है 4, 10 20 एंड 4 क्या बन गया 24। नाउ डी है 37, 37 को क्या लिखेंगे, 3 टाइम्स लिखेंगे एक्स, 10 उसमें 10 प्लस कर दिए 20, 10 प्लस कर दिए 30। जब बार बार रिपीटेशन हो रही होती है, हमने, अ, आप, अ, जब बार बार रिपीटेशन हो रही होती है न्यूमरल्स की तो उसका मतलब होता है कि उनको हम ऐड कर रहे हैं, यानी कि 37 लिख रहे हैं तो 10 प्लस 10 20 प्लस 10 30, और उसमें हम क्या ऐड करेंगे, 7 ऐड करेंगे, यानी कि, अ, 30 प्लस वी 5 35 और 2, 2 ऐड कर दिए तो ये कितना बन गया 37। नाउ ई 18 लिखना हमने, 18 हम कैसे लिखेंगे, Ten plus V fifteen fifteen में थ्री प्लस करेंगे, वन टू थ्री। कोई भी सिंबल जो भी हम Roman numeral में थ्री टाइम्स यूज कर सकते हैं, थ्री से ज्यादा हम उसे यूज नहीं कर सकते। तो थ्री टाइम्स हमने यहाँ पे यूज किया है ये। Now F part है थर्टी, थर्टी को हम कैसे लिखेंगे, ten plus ten twenty, twenty plus ten thirty. Three times ही हमने एक्स को यूज किया, थ्री टाइम्स ही हम किसी भी सिंबल को यूज कर सकते हैं। तो इस टाइप से हम क्या लिखेंगे, थर्टी। Now जी है, जी में क्या लिखेंगे, क्या लिखना है, थर्टी फाइव। तो टेन टाइम्स हम एक्स लिखेंगे थर्टी और प्लस में फाइव प्लस कर दिया तो क्या बन गया, थर्टी फाइव। थर्टी नाइन लिखना है तो थर्टी नाइन लिखेंगे, ten plus ten twenty plus ten thirty, thirty, इसमें क्या करना है हमने नाइन ऐड करना है। थर्टी नाइन क्या होता है, थर्टी प्लस नाइन, यानी कि थर्टी के लिए हम थ्री टाइम्स एक्स लिखा है और उसमें हमने नाइन ऐड करना, नाइन क्या होता है, आई एक्स, यानी कि एक्स में से वन माइनस आई एक्स क्या होता है, नाइन। तो इनको मिला के इसमें ये ऐड करके इनको मिला के क्या हो गया हमारा, आ, क्या बनेगा, थर्टी नाइन। तो यहाँ पे I X three times X ten twenty thirty और नाइन प्लस कर दिया तो कितना बन गया, thirty nine. Now I part है, आई पार्ट भी सेम ऐसी है, टेन ट्वेंटी थर्टी और टू प्लस करना है तो इसमें टू ऐड कर दिया। Now second question, write the Hindu Arabic numerals. Hindu Arabic numerals लिख रहे हैं, यानी कि रोमन में आपको यहाँ पे वैल्यूज गिवन, आप उसको हिंदू में लिखोगे। यहाँ पे ए पार्ट है, यानी कि टेन, आपने इंट्रोडक्शन में आपने पढ़ा होगा कि जब भी कोई बिगेस्ट न्यूमरल में से न्यूमरल्स के लेफ्ट में हम स्मॉलेस्ट लिखते हैं तो उसका मतलब होता है कि वो उसमें से सब्ट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं, उसमें से सब्ट्रैक्ट करते हैं। बिगेस्ट रोमन क्या लिखा है यहाँ पे, टेन। एक्स किसका सिंबल है, टेन का, टेन को रिप्रेजेंट करता है। तो टेन के लेफ्ट में हमने आई लिखा है, यानी कि वन लिखा है, तो इसका मतलब है टेन माइनस वन, इसका मतलब है टेन माइनस वन, क्योंकि जब माइनस करते हैं तो वो कहाँ चला जाता है, लेफ्ट में चला जाता है, तो इसीलिए एक्स के लेफ्ट में वन। जो स्मॉलर बिगेस्ट के लेफ्ट में स्मॉलर नंबर आता है तो वो उसका मतलब होता है कि वो उसमें से माइनस करता है, तो ये क्या बन गया, टेन माइनस वन नाइन। हाँ जी, now B part है, बी पार्ट में <clears throat> ten plus ten twenty, twenty और आई वी का मतलब है फोर। आई वी को हम क्या लिखते हैं, फोर, यानी कि फाइव में से वन माइनस किया फोर, तो ये इसमें राइट साइड लिख रखा है, आई वी इसके राइट साइड लिख रखा है, यानी कि इसमें प्लस किया हुआ है, ten plus ten twenty, twenty plus four twenty four. हाँ जी, now C ten plus four, ten plus four कितना आया, फोर्टीन।
एक्स लिखा हुआ है, फिर आई वी आई वी क्या होता है? फोर होता है और ये होता है टेन तो इनको प्लस कर दिया ten plus four fourteen. Now D part ten plus ten twenty twenty plus six twenty plus six कितना बन गया? ट्वेंटी सिक्स। वी के आगे वन लिखा हुआ है, यानी कि five plus one six six बनता है। राइट साइड आई वी के आई लगा हुआ तो सिक्स होता है। अगर लेफ़्ट साइड आई लगा होता है तो उसका मतलब होता है फोर। ये हो गया twenty six. Now E part ten plus ten twenty twenty में नाइन। ये आई एक्स का मतलब है नाइन तो ये कितना बन गया twenty nine. Now F F में थ्री टाइम्स एक्स है, यानी कि टेन ट्वेंटी थर्टी। तीनों थ्री टाइम्स एक्स को प्लस कर लिया, थ्री टाइम टेन को प्लस कर दिया तो ये कितना बन गया thirty. Now G part ten plus five कितना बन गया fifteen. Now H part ten twenty thirty thirty plus five thirty five thirty five plus three कितना बन गया थर्टी एट। हाँ, आपको यहाँ पे सोल्व करके दिखाती हूँ। जो x है वो किसको रिप्रेजेंट करता है टेन को। यहाँ पे plus ten plus ten three times x दिया है, यानी कि ये क्या है थ्री टाइम्स हमने टेन को प्लस करना है। उसके बाद में v, v किस, v के लिए हम क्या लिखते हैं फाइव, देन प्लस में i यानी कि वन, फिर प्लस में वन, फिर प्लस वन, यानी कि थ्री टाइम्स हमने वन को प्लस करना है लास्ट में। तो ten plus ten twenty, twenty plus ten thirty, thirty plus five thirty five, thirty five plus one thirty six plus one thirty seven plus one thirty eight. कितना बना इनको ऐड करके टोटल कितना आया हमारा ये नंबर क्या बना है thirty eight. Now I part है ten plus five fifteen, fifteen plus three eighteen. Now question number third है, स्टेटमेंट गिवन है tick the correct and cross the incorrect numeral. Tick करना है, जो भी करेक्ट न्यूमरल है उसको टिक करना है और जो इनकोरेक्ट है उसे क्रॉस करना है। तो ए पार्ट में हमें गिवन है ten plus one, eleven plus one, twelve and one thirteen, यानी कि टेन में राइट साइड हमने टू थ्री स्मॉल न्यूमरल लिख रखे हैं, तो यानी कि वो उसमें थ्री प्लस कर रखा है, यानी कि टेन प्लस थ्री है ये, तो थर्टीन बनता है, तो इसको हम टिक करेंगे, ये सही है हमारा। Now B part, B part में v प्लस वी, तो v प्लस वी हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा है कि v और v जो, यानी कि जो v है उसे हम कभी भी रिपीट नहीं करते। V प्लस वी हम टेन नहीं कहेंगे, हम टेन के लिए अलग से सिंबल x यूज करेंगे। अगर हमने यहाँ पे ट्वेल्व लिखना है तो हम ट्वेल्व को कैसे लिखेंगे, x plus one plus one, यानी कि इस टाइप से हम ट्वेल्व लिखेंगे, नहीं कि इस टाइप से। तो ये हमारा क्रॉस लगाएँगे हम यहाँ पे, इस टाइप से इसे नहीं लिखेंगे। अगर ट्वेल्व लिखना है तो हम इस टाइप से v को रिपीट हम नहीं करते। Now C, सी पार्ट में टेन प्लस टेन ट्वेंटी यहाँ पे गिवन है और आई को कितने टाइम्स यहाँ पे यूज कर रखा है? फोर टाइम लेकिन आ, हमारी कंडीशन होती है कि कोई भी सिंबल हम ओनली थ्री टाइम्स ही यूज कर सकते हैं फोर टाइम हम यूज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे क्रॉस आया है, यहाँ पे ten plus ten twenty plus ten thirty plus one thirty one बन रहा है। ये बिल्कुल हमारा करेक्ट है क्योंकि थ्री टाइम्स एक्स यूज कर सक किए हुए हैं तो थ्री टाइम्स हम यूज कर सकते हैं एक्स को। Now E part E part में टेन एक्स जो एक्स है वो फोर टाइम यूज कर कर रखा है तो फोर टाइम हम नहीं यूज कर सकते, ये क्रॉस है। यहाँ पे ten plus ten twenty thirty plus five thirty five ये हमारा करेक्ट है। जी जी में टेन प्लस फाइव फिफ्टीन है, ये भी करेक्ट है। हाँ जी, यहाँ पे ये यहाँ पे एक्स एक्स में से टू माइनस किया है। एक्स में ये हमारा इनकरेक्ट है, हम इसे ऐसे नहीं लिख सकते होते, हमारा ये नंबर नहीं बन रहा। एंड लास्ट में आई है, ten plus ten twenty twenty plus four twenty four बन रहा है तो ये करेक्ट है। हाँ जी थैंक यू.